हलो नमस्ते, असलाम अलेकुम, कैसे हैं आप लोग, आई होड़ आप लोग अच्छे होंगे, तो आथ की वीडियो हम आपसे बात करेंगे, मेडीकल के बारे में, जाविद भाई, ड्राइविंग के वीजा में हम जा रहे हैं, या हेलफर की वीजा हम जा रहें, तो क्या मेडी तो वीडियो इस्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैं बता दो कि आपकी एज साओधी आने के लिए 21 साल 4-5-6 महीने होने चाहिए आपका पासपोर्ट आपके पासपोर्ट के पीछे में लिखा होगा यह फोटो देख लो आपके पासपोर्ट के पीछे में लिखा होगा कि इम्मिग्रेशन चेक रिक्वार मतलब कि आपका पासपोर्ट एसी आर है जो की बीना सार्टिफिकेट से आपने बनाया है ठीक है और आपके पासपोर्ट पर एक्स्ता खर्च करने पड़ेंगे इम्मीगिरेशन के ठीक है ये तो परवानेंट आपका बाहर आने के लिए आप किसी एजन्ट से काम कराते हो तो सतर असी पचास साथ चालिस पचास एतना लगता है ठीक है आक बंद करके अगर काम सभी कर रहा अच्छा काम कर रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है आधी पेमेंट पहले देतो बाकी पेमेंट भाई मेरे हाथ में जब आप वीजा टिकट दे दोगे न पास्पर्ट के साथ में त कराओ, अब medical driver कराओ, अब helper कराओ, अब 쪽ation कराओ, किसी भी post के लिए आप medical कराओ, उससे कोई फ़रक नहीं पड़ता है, medical के time में एक normal sa visa number चाहिए होता है, कोई सा भी visa number उठा करके देते हैं, medical करा लो, मेरा visa है, मेरा भी visa लग रहा है, same number, और आपकी वीजा पे सेम नंबर, दुसरे पे वीजा सेम नंबर से मेडिकल हो गया है, उससे कोई फारक नहीं होता, क्यों जब मेडिकल हो जाता है, मेडिकल में फिट हो, उस टाइम पे दोबारा वीजा का नंबर अपडेट किया जाता है, तो हम कोई सा भी ट्रेट चेंज कर सकते हैं क्यों सामने वालों को मालूम हम बता देते यार वह फर में नहीं जाएगा उसको काम मालम था तो हमने चेंज करा दिया उससे को फरक नहीं मैं जब आया था तो मैं जिसको बलाता भी था हूं नहीं था उसको मैं हेल फर के मेडिकल में थोड़ा कम पूछते हैं जनरली आपका एक्सरे लेंगे, आइस टेस्ट करेंगे, स्क्रीन होगा टीबी पर छोटे छोटे आक्षर दिखाएंगे, यह कितना है, एक हां बंद करके बताओ, तो ऐसे वो आप से पूछेंगे, ठीक है, और आप से सबसे अच्छी चीज क्या है, कि आप अगर चस्मा लगाते हो, तो आप अपना चस्मा साथ में लेकर के जाओ, अगर आप जैसे आई टेस्ट डोगे नथा आप उनको बोल दो कि यह मैं चस्मा यूज करता हूँ, यह मेरा चस्मा, यह मेरी चस्मे की रिपोर्ट है, अगर आपको चस्मी की जवरत है, चस्मा पहले ही बनवा करके जाओ, एंड फ्योर चस्मा बना लो, ठीक है, क्योंकि भाई पांच-छे अजार पे आप खर्च करोगे, फ्य चस्मे के वज़े से काम अटक जाएगा, तो क्या जवरत है, जब आपको मेडिकल वाला बोले, जब आपको मेडिकल वाला बोले कि आप सांस रोग दो, ऐसे खड़ा कर दे तो दोबारा रिये अक्सरे हो जाता है, ठीक है, तो यह ध्यान रखना आप हमेशा, मेडिकल के टाइम में अपने आपको नर्वस बिलकुल मत होना, तो आप लोग के समझ में आ गया, और यह और कुछ पुछना है, और कुछ पुछना है, हाँ मेरे कमाल आपको क्या लोग मेरी जो अभी वीडियो खतम होगी ना यहां से, जो आपको लाश्ट में तीन वीडियो जो मैं बोलता हूँ, यहां पर मैंने डाला हुआ है, वहां पर जाईए, वहां पर मैंने तीनों वीडियो में आफिस के बारे बताया, उस आफिस में जाईए, उस आफिस के तो प्रों काम करा करका यह क्योंकि मेरे पास अब कोई वीजा नहीं मैंने ट्रेंट्सन लेना छोड़ दिया है तो आप लोग बस चैनल सब्सक्राइब कर लिजे वीडियो लाइक कर लिजे बाई बाई अला अफिस हलो दोस्तो आपके लिए मैंने यहां पे तीन वीडियो डाला है तीनों वीडियो में से आपने जो वीडियो अब तक नहीं देखी है उस पर किलिक करके वो वीडियो देख लीजिए वीडियो को लाइक कीजिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको कुछ पूछना हो तो कम्मेंट डाल दीजी नीचे और इस वीडियो को आप जादस जादस शेयर कीजिए और थैंक यू सो मच हमारे चैनल पर आने कीजिए